Omshanti. आज रविवार है, अव्यक्त बाप दादा के महावाक्य सुन रहे हैं। Murli का सार है, संपूर्णता की समीपता द्वारा, संपूर्णता की समीपता द्वारा प्रत्यक्षता के श्रेष्ठ समय को समीप लाओ। किसकी संपूर्णता? अपने को संपूर्ण बनाना है। <laughs> संपूर्णता की समीपता द्वारा प्रत्यक्षता के श्रेष्ठ समय को समीप लाओ। आज बाप दादा अपने होलीएस्ट, देखो बच्चों की महिमा कर रहे हैं बाबा। आज बाप दादा अपने होलीएस्ट, हाईएस्ट, लकीएस्ट, स्वीटेस्ट बच्चों को देख रहे हैं। बाबा कितना बच्चों की महिमा करते हैं, याद रखेंगे ना। होलीएस्ट, हाईएस्ट, लकीएस्ट, स्वीटेस्ट हम हैं, ये भी नशा रखना पड़ेगा। बाबा हमको इस नजर से देख रहे हैं। सारे विश्व में समय प्रति समय होलीएस्ट आत्माएं आती रही हैं। कई धर्म पिताएं आए, आप भी होलीएस्ट हो, लेकिन आप श्रेष्ठ आत्माएं प्रकृति जीत, प्रकृति जीत बन प्रकृति को भी सतो प्रधान बना देते हो। आप कैसे होलीएस्ट हो? आप प्रकृति जीत बन प्रकृति को भी सतो प्रधान बना देते हो। सदा लवलीन और लकी आत्माओं को बाप दादा द्वारा प्राप्त हुई सर्व प्राप्तियों की अनुभवी आत्माओं को, देखो बाबा कितने टाइटल दे रहे हैं, लवलीन आत्माओं को, लकी आत्माओं को, बाप दादा द्वारा प्राप्त हुई सर्व प्राप्तियों के अनुभवी आत्माओं को स्वराज्य अधिकारी बन अधिकार द्वारा स्वराज्य करने वाली शक्तिशाली आत्माओं को सदा जीवन मुक्ति, जीवन मुक्ति स्थिति के अनुभवी हाईएस्ट आत्माओं को, देखो बा-, बाबा कितने बच्चों की महिमा कर रहे हैं। अब इसको पूरा रट लेना है और बार-बार अपने को सुनाना है, हम ये हैं, बाबा वरदान दे रहा है। भाग्य विधाता द्वारा श्रेष्ठ भाग्य की लकीर द्वारा लकीएस्ट आत्माओं को सदा पवित्रता की दृष्टि वृत्ति द्वारा स्व परिवर्तन विश्व परिवर्तन करने वाली होलीएस्ट आत्माओं को बाप दादा का याद, प्यार और गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते नमस्ते। अच्छा वरदान सफल करने की विधि से सफलता का वरदान प्राप्त करने वाले बाबा की ईश्वरी सेवा में लग गया तो सफल हो गया। तो सफल करने की विधि से सफलता का वरदान प्राप्त करने वाले वरदानी मूरत भव। संगम युग पर आप बच्चों को वर्षा भी है, वरदान भी है, वर्षा भी है, वरदान भी है। इसका स्लोगन क्या है? <clears throat> सफल करो और सफलता को पाओ। बिना सफल किए सफलता नहीं मिलेगी। सफल करो और सफलता को पाओ। सफल करना ये बीज बोना और सफलता फल है। अगर बीज अच्छा है फल ना मिले ये हो नहीं सकता। जैसे दूसरों को कहते हो ना, समय, संकल्प, संपत्ति सब सफल करो, समय, संकल्प, संपत्ति सब सफल करो। ऐसे अपने सर्व खजानों की लिस्ट चेक करो, कौन सा खजाना सफल हुआ, कौन सा व्यर्थ गया, चेक करो। सफल करते रहो तो सर्व खजानों से संपन्न वरदानी मूर्त बन जाएंगे। सर्व खजानों से संपन्न वरदानी मूर्त बन जाएंगे। सफल करो और सफलता को पाओ। स्लोगन, परमात्म अवार्ड लेने के लिए कौन सा अवार्ड लेना है? परमात्म अवार्ड लेने के लिए व्यर्थ और नेगेटिव को अवॉइड करो। परमात्म अवार्ड लेने के लिए व्यर्थ और नेगेटिव को अवॉइड करो। अव्यक्त इशारे का टॉपिक, परोपकार की भावना से संपन्न बन। परोपकार की भावना से संपन्न बन, अपकारियों पर भी उपकार करो। इसका आज का पॉइंट है, मनसा सेवा करने के लिए सर्व के प्रति सदा ही श्रेष्ठ और निस्वार्थ संकल्प हो। सर्व के प्रति सदा ही श्रेष्ठ और निस्वार्थ संकल्प हो। सदा पर उपकार की भावना हो। अपकारी पर भी उपकार की श्रेष्ठ शक्ति हो। अपकारी पर भी उपकार की श्रेष्ठ शक्ति हो। सदा दातापन की भावना हो। सदा स्व परिवर्तन, स्व के श्रेष्ठ कर्म द्वारा औरों को श्रेष्ठ कर्म की प्रेरणा देने वाले, केवल वाणी द्वारा नहीं, श्रेष्ठ कर्म द्वारा औरों को श्रेष्ठ कर्म की प्रेरणा देने वाले, उसको क्या कहेंगे? परोपकारी।